दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों बालाकोट एयर स्ट्राइक पर इटालियन पत्रकार का खुलासा, 45 आतंकी अभी भी अस्पताल में हैं। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के बालाकोट में भारतीय वायुसेना ने हमले को लेकर के इटालियन के पत्रकार का बड़ा खुलासा है। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में फिदायीन हमले के बाद भारत ने बालाकोट में एयर स्ट्राइक की थी। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दल इस बात से अभी भी सवाल उठा रहे हैं। इस बीच इटालियन के पत्रकार मैरिनो ने इस घटना का पूरा विवरण छापकर देश दुनिया के लोगों को हैरान कर दिया है। मैरिनो ने लिखा है कि भारतीय वायुसेना के तड़के साढ़े तीन बजे हमले हुए थे। मेरी सूचना के मुताबिक सिंकियांगी आर्मी कैंप में सेना की एक टुकड़ी घटना स्थल पर पहुंची। मैरिनो ने आगे बताया कि सेना की टुकड़ी हमले के दिन सुबह छह बजे घटना स्थल पर पहुंची। सिंकियांगी बालाकोट से 20 किलोमीटर दूरी पर है। अब आर्मी कैंप का बेस कैंप भी है। इस जगह पर पाकिस्तानी सेना की जूनियर लीडर एकेडमी भी है। आर्मी के टुकड़ी के बालाकोट पहुंचते ही वहां इस जख्मी लोगों को पाकिस्तान आर्मी के अस्पताल में भर्ती कराया गया। स्थानीय सूत्रों के मुताबिक आर्मी कैंप में अस्पताल में अभी भी करीबन 45 लोगों का इलाज अभी चल रहा है। इस दौरान 20 लोगों की मारे जाने की खबर आ चुकी है। इटालियन पत्रकार ने बताया है कि इलाज के बाद जो लोग स्वस्थ हो गए उन्हें पाकिस्तान आर्मी में अपने स्कर्फी के लिए रख लिया और उन्हें अस्पताल के डिस्चार्ज नहीं किया गया। कई हफ्ते में छानबीन कर रहे सोर्स से माध्यम से जो जानकारी मुझे मिली है इसके मुताबिक कहा जा सकता है कि हमले में जैश ए मोहम्मद के कई कैडेट मारे गए हैं। मृतकों की संख्या 130 से लेकर के 170 हो सकती है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पागल कुत्ता, नली का कीड़ा, गंगू तेली, मंच पर प्रधानमंत्री मोदी की याद आई ये सब गालियां। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण के नजदीक आते ही प्रधानमंत्री मोदी कांग्रेस पर पूरी तरीके से हमलावर हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि कांग्रेस ने मुझे गाली देने की होड़ लगी हुई है। अभी तक कांग्रेस गाली के तौर पर उस पर अभी प्रेम बरसा रही थी। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने उस पर शब्दों को भी बताया कि उन्होंने कांग्रेस के खिलाफ इस्तेमाल किए हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने गिनाया कि इसके एक नेता ने उन्हें गाली दी है, गंदी नाली का कीड़ा कहा, और दूसरा कहा गंगू तेली, और तीसरा जो नेता है वो कहा मुझे पागल कुत्ता। जी हां दोस्तों, रैली में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इतने बड़े बड़े नेताओं ने मुझे मानसिक तौर पर बीमार बताया, नीच किस्मत का आदमी बताया, यहां तक कि यह भी नहीं पूछा कि मेरे पिता कौन थे, ये नहीं मालूम कि मेरे दादा कौन थे, ये नहीं मालूम कि प्रधानमंत्री मोदी ने आप लोगों के अपील करते हुए कहा कि गाली वाले वीडियो में आप लोगों को फैलाई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, ताकि देश को कांग्रेस की सच्चाई का पता चले। रैली में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि कांग्रेस ने मुझे प्रधानमंत्री बनने के बाद क्या-क्या उपहार दिए, वे भी मैं आपको बता देता हूं। मुझे मोस्ट स्टूपिड पीएम कहा, जवानों के खून का दलाल कहा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि मुझे प्रेम की डिक्शनरी से मेरे लिए गद्दारी, मुसोलिनी, हिटलर जैसा शब्द भी निकाले। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि कांग्रेस के नामदार जिस पर अपने प्रेम की डिक्शनरी दिखा रहे हैं, अगर कोई उस पर सवाल नहीं उठा रहा, लेकिन आज मैं देश के सामने सारी सच्चाई रख रहा हूं। मुझे गाली देते हुए इस लोगों की कितनी बार मर्यादा तार तार की, ये भी इसकी प्रेम वाली डिक्शनरी में पता चल जाता है। प्रधानमंत्री मोदी ने बोले हैं कि मैं मोदी की बोटी बोटी करने वालों की घोषणा कर कांग्रेस ने हमेशा आगे बढ़ाया, चुनाव में टिकट दे करके उसका मनोबल भी बढ़ाया, क्योंकि वो मोदी की बोटी बोटी करना चाहते हैं। भोपाल लोकसभा क्षेत्र के लिए प्रज्ञा ठाकुर ने जारी किया संकल्प पत्र, किए बड़े वादे। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के दिग्गज नेता और भोपाल लोकसभा सीट के प्रत्याशी दिग्विजय सिंह की तर्ज पर इस सीट से भाजपा उम्मीदवार साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने भी इस संसदीय क्षेत्र के विकास के लिए संकल्प पत्र जारी किया है। इस संकल्प पत्र में उन्होंने युवाओं के उद्यमशीलता की भावनाओं को बढ़ाने के लिए उद्यमियों को 50 लाख तक का कर्ज बिना किसी सिक्योरिटी के देने और साल 2014 तक के देश में पचास हजार नए स्टार्टअप स्थापित करने में भोपाल को प्रोत्साहन के लिए संगठित प्रयास का वादा किया है। इसके अलावा प्रज्ञा ठाकुर ने इसमें किसान कल्याण का लक्ष्य सुनिश्चित करने के साथ साथ देश भर में वेयर हाउस नेटवर्क के तहत भोपाल को वेयर हाउसिंग और लॉजिस्टिक हब बनाने का वादा किया। इसमें राष्ट्रीय व्यापारी कल्याण बोर्ड और खुदरा कारोबार की वृद्धि के लिए राष्ट्रीय खुदरा व्यापार नीति का लाभ भोपाल के सुनिश्चित करने की बात कही है। भोपाल के अपना इस संकल्प पत्र में जारी करने के बाद प्रज्ञा ने संवाददाताओं से बातचीत करते हुए इस संकल्प पत्र का केवल अंश मात्र बताया कि इसमें और भी चीज जुड़ी हुई है। ज्ञात है कि 2008 में हुए मालेगांव विस्फोट मामले में आरोपी हैं और फिलहाल जमानत पर हैं। मध्य प्रदेश के भोपाल लोकसभा सीट में उनका मुख्य मुकाबला कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह से है। जेल में रहते हुए दिनों की याद करते हुए उन्होंने कहा है कि कांग्रेस के प्रताड़ना के कारण चुनाव प्रचार के लिए गलियों में नहीं जा पा रही हूं, इसके आज मैं बाइक से प्रचार कर रही हूं। इसके साथ वह बाइक के पीछे सीट पर बैठकर के भोपाल की गलियों में चुनाव प्रचार के लिए निकल गई थी।
हाँ दोस्तों,
तो अगली बड़ी खबर है, लाहौर के दाता दरबार में ब्लास्ट, दो पुलिसकर्मी समेत नौ लोगों की मौत, चौबीस घायल। जी हाँ दोस्तों, लाहौर स्थित दाता दरबार में हुए बम ब्लास्ट में नौ लोगों की मारे जाने की खबर है और चौबीस लोग घायल बताए जा रहे हैं। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया जा चुका है। पुलिस के हवाले से यह खबर आ रही है कि यह धमाका पंजाब पुलिस की एलिट फोर्स की वैन को निशाना बना करके किया गया था, जिसमें से घटनास्थल पर नौ लोगों की मौत हो गई, जिसमें से दो पुलिसकर्मी भी शामिल है और चौबीस लोग घायल बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि समाचार एजेंसी एपी के अनुसार लाहौर में पुलिस प्रमुख गजफल अली का कहना है कि पुलिस अधिकारी धर्म स्थल के बाहर बमबारी का निशाना बना रहे थे। उनका कहना है कि यह धमाका हुआ तब सैकड़ों लोग श्रद्धालु मंदिर के अंदर बाहर थे। समाचार एजेंसी पीटीआई की ओर से जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि अभी तक यह पता नहीं चल पाया है कि किसी तरह का विस्फोट किया गया है।
पुलिस ने आसपास इलाकों की घेराबंदी कर दी है और पूरे क्षेत्र को घेर लिया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चौकीदार चोर है मामले पर राहुल गांधी सुप्रीम कोर्ट में बिना शर्त माफी मांगे, कहा अब ये केस बंद कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने अवमानना मामले में बिना किसी शर्त के सुप्रीम कोर्ट से माफी मांगी है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल करते हुए उन्होंने गुहार लगाई है कि अब इस केस को बंद कर देना चाहिए। अब इस मामले पर दस मई को सुनवाई होनी थी। चौकीदार चोर है मामले को बयान में लेकर के राहुल गांधी ने तीसरी बार अपना हलफनामा दायर किया है। इससे पहले राहुल गांधी ने दो बार हलफनामे में खेद जताया था, लेकिन इस बार कोर्ट ने बिना किसी शर्त माफी मांगते हुए मामले को खत्म करने की गुहार लगाई है। आपको बता दें कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कहा था कि अब सुप्रीम कोर्ट को भी मान लेना चाहिए कि चौकीदार चोर है। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी ने अपने तीन पेज में ताजा माफीनामे में कहा है कि कोर्ट का अपमान करते ही उनकी कोई मंशा नहीं है, न ही उन्होंने जानबूझकर ऐसा कहा है, न ही अदालत की न्यायिक प्रक्रिया में वो किसी तरह से बाधा पहुंचाना चाहते हैं। भूलवश उन्होंने यह गलती हो गई, लिहाजा इससे पहले वो क्षमा चाहते हैं। साथ ही राहुल गांधी ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट में इस हलफनामे को स्वीकार करने के बाद केस को बंद कर देना चाहिए। इससे पहले 22 अप्रैल को राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट के अपने बयान को लेकर के खेद व्यक्त किया था। दोस्तों आपको बता दें कि आखिर पूरा मामला क्या है। दोस्तों रफाल मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को फटकार लगाते हुए पेश हुए दस्तावेजों की सत्यता स्वीकार की थी, जिसके साथ ही राहुल गांधी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया है कि चौकीदार चोर है। सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है कि रफाल मामले में कोई ना कोई भ्रष्टाचार जरूर हुआ है। नई दिल्ली के सांसद बीजेपी और नेता मीनाक्षी लेखी ने इस पर सुप्रीम कोर्ट के अवमानना याचिका दाखिल की थी। इस पर संज्ञान लेते हुए कोर्ट ने कहा था कि हमने इस शब्द का इस्तेमाल कभी नहीं किया जो राहुल गांधी ने कहा है, यानी अदालत ने चौकीदार चोर है वाक्य का इस्तेमाल नहीं किया। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, संयुक्त राष्ट्र की अस्थायी सदस्यता मिली तो भारत कितना ताकतवर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, फ्रांस ने फिर से संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की अस्थायी सदस्यता दिलाने की बात कही है। पिछले कुछ दशकों में भारत लगातार ये मांग करता रहा है। गाहे बगाहे अमेरिका और फ्रांस जैसे देश ने भारत को अस्थायी सदस्यता देने की बात भी कही है, लेकिन ये देखने वाली बात है कि भारत कितना ताकतवर हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। भारत इसके मूल स्थापना सदस्य को, यानी कि जिस देश में संयुक्त राष्ट्र के घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया था उसमें भारत एक था। आपको बता दें कि उस समय संयुक्त राष्ट्र के पांच सदस्यों को अस्थायी सदस्यता प्राप्त की गई थी, जिसमें से वीटो पावर भी मिला था। कहा जाता है कि उस समय भारत को अस्थायी सदस्यता नहीं मिली थी, लेकिन ऑफर भी दिया गया था, लेकिन उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इसे अस्वीकार कर दिया। सत्ताईस दिसंबर 1955 को डॉक्टर जे एन पाखेर के सवालों के जवाब में नेहरू ने संसद में कहा था कि यूएन में सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य बनने के लिए औपचारिक या अनौपचारिक रूप से कोई प्रस्ताव नहीं मिला था। वीटो के साथ मिलेगी यह पावर। जी हां दोस्तों, अगर भारत अस्थायी सदस्य बन जाता है तो क्या होगा, कितना ताकतवर होगा भारत। विशेषज्ञ कहते हैं कि तब भारत के पास एक ऐसी वीटो पावर हो जाएगी जिसमें काफी हद तक एशिया में शक्ति संतुलन ही बदल जाएगा। तब एशिया महाद्वीप में केवल चीन ही नहीं बल्कि भारत भी एक बड़ी राजनीतिक ताकत के रूप में शुमार होने लगेगा। दुनिया में यकीनन हमारा दबदबा और ताकत दोनों बढ़ेगी। तब भारत की बात अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कही जाने वाली ज्यादा गंभीर और सुनी जाएगी। चीन के खेल को रोकने के यह ताकत है। जी हाँ दोस्तों, अब तक एशिया को लेकर के कई ऐसे बड़े संयुक्त फैसले राष्ट्र में आते हैं जिसे चीन अपनी मर्जी से मानता है या नहीं भी मानता है। पाकिस्तान भी चीन की अड़ंगा में अपने खेल को खेल रहा होता है तो दक्षिण एशिया के लिए खतरनाक बन जाते हैं। भारत की अस्थायी सदस्यता लेने के लिए फ्रांस और अमेरिका ने इसका समर्थन किया है, लेकिन चीन ने इसका विरोध किया है, जबकि ब्रिटेन और रूस के अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं बताई है। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र संघ इक्यावन सदस्य देशों के साथ करीबन सत्तर साल पहले बना था। अब इसमें एक सौ तिरानवे देश हैं। जी हाँ दोस्तों, अस्थायी सीट के लिए भारत की दलील क्या है? यह दुनिया के सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत। ये 120 करोड़ से अधिक आबादी वाला देश है। ये दुनिया के पांच बड़ी अर्थव्यवस्था में शुमार है। भारत की सेना दुनिया की पांच बड़ी सेनाओं में से शामिल है। हम शांति के लिए हमेशा यह सेना भेजता रहता है।